नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SHIKSHA SAKHA पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नैतिक शिक्षा, आदर्श जीवन मूल्य प्रथमा कक्षा छः, सात और आठ का अध्याय दस। अध्याय का नाम है अपने मित्र बने शत्रु नहीं। इस वीडियो में हम इस पाठ को पढ़ेंगे और इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको पाठ नौ लक्ष्य के प्रति भाव और समर्पण पाठ को पढ़ा था और इसके प्रश्न अभ्यास करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए अब हम पाठ को पढ़ेंगे। अपने मित्र बने शत्रु नहीं, अच्छी पढ़ाई अच्छा जीवन। इस आदर्श वाक्य के अनुसार जीवन बनाने में गीता की प्रेरणा अचूक और अनुपम मार्गदर्शक सिद्ध हो सकती है। वस्तुतः दोनों स्थितियाँ आवश्यक भी हैं। इसी भाव में आओ बच्चों, गीता के अत्यंत प्रेरक विचारणीय श्लोक की ओर हम आगे बढ़ते हैं। उद भरे दात मनात्मानं नात्मानमवसादयेत् आत्मैव हात्मनो बंधुरात्मैव रिपुरात्मनः। गीता अध्याय छः श्लोक पाँच। सरलार्थ, भगवान मनुष्य मात्र को अपना उद्धार करने की प्रेरणा से कहते हैं कि मनुष्य को अपने द्वारा अपना उद्धार करना चाहिए तथा अपना पतन नहीं करना चाहिए, क्योंकि मनुष्य स्वयं ही अपना मित्र है और स्वयं ही अपना शत्रु है। बहुत सीधा स्पष्ट भाव है इस श्लोक का। मन की सहायता से अपने आप को उत्थान अथवा ऊंचाई की ओर ले जाओ, पतन में नहीं गिरने दो। यह ध्यान रखो कि आप स्वयं ही अपने मित्र हो और स्वयं ही अपने शत्रु भी। इस श्लोक में इस बात, एक बात तो निश्चित है कि अपने उत्थान एवं पतन में हमें स्वयं ही विचार करना है। पहली बात तो यह, इसमें यही है कि हम स्वयं निर्णय करें, हमें जीवन में ऊंचाइयों को छूना है या पतन की खाई में गिरना है। हम कुछ बनना चाहते हैं या बिगड़ना। सोचो, अच्छी तरह सोचो, अपने आप से पूछो, अपने ही भीतर से इसका उत्तर लो। यही उत्तर यही मिलेगा, बिगड़ना नहीं बनना है, पतन में नहीं गिरना, ऊंचाइयों की ओर जाना है। प्यारे बच्चों, यह विश्वास रखो, इस सोच के बनते ही आपके उत्थान का मार्ग अपने आप खुलने लगेगा। यह श्लोक आपका उत्साह भी बढ़ाएगा तथा कहीं गिरने की आशंका बनी भी तो बताएगा भी। इस बात को भी मन में अवश्य रखो, केवल बाहरी बड़प्पन सौंदर्य व ऊँचे पद से कोई ऊँचा नहीं होता। हमारी दिव्य संस्कृति के अनुसार अच्छे व्यक्तित्व का आधार तो मनुष्य के कर्म, आदतें और उसका चरित्र है। कंस ने अधर्म, अन्याय, अनीति से ऊँचा पद तो पा लिया, लेकिन क्या वह समाज में अपना ऊँचा स्थान बना पाया? दूसरी ओर उसी समय में सुदामा को देखें, कुछ भी पास न होते हुए सुदामा ने यह दिव्यता प्राप्त की जो आज भी अमर है। ऐसी ही और बहुत से उदाहरण हैं। प्यारे बच्चों, यह पढ़कर आपको लग रहा होगा कि गीता कितनी अच्छी और कितनी प्यारी है और कितने अच्छे ढंग से हमारे व्यक्तित्व को निखारना चाहती है, हमें फिसलने गिरने से बचाना चाहती है। माँ यही तो चाहती है कि मेरे बच्चे सदैव उन्नति करें, कभी भी कहीं भी बुराइयों में गिरे नहीं। माँ को कहा स्वीकार होता है बच्चों का पतन। सत्संगति अर्थात अच्छा संग उत्थान की नींव है और कुसंग अर्थात बुरी संगति पतन की शुरुआत। अच्छी संगति अपने साथ मित्रता है, जबकि बुरी संगति अपने साथ स्वयं शत्रुता। दूसरा पक्ष यह भी है कि जो पढ़ाई और अच्छाई से ध्यान हटाकर बुराई की ओर प्रेरित करे वह शत्रु है। इस भाव के अनुसार ही हमें अपना मित्र बनना है और मित्र बनाना है, न शत्रु बनना है और न बनाना है। स्वभाव में उदारता, खुलापन, शीतलता व शांति अपने साथ मित्रता का मीठा एहसास करवाएगी, जबकि क्रोधी, हठी, जिद्दी, अहंकारी, स्वार्थी, संकीर्ण स्वभाव अपना ही नुकसान करवाता है। अतः व्यक्ति को मन अपने वश में रखना चाहिए, मन के वश में स्वयं नहीं होना चाहिए। जो व्यक्ति मन के वश में होकर काम करेगा उसका पतन निश्चित है और जो मन को वश में रखेगा उसका उत्थान भी निश्चित है। अब हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न है, पाठ के अनुसार गीता की कौन सी प्रेरणा आपके लिए मार्गदर्शक सिद्ध हो सकती है? उत्तर, अच्छी पढ़ाई अच्छा जीवन। इस आदर्श वाक्य के अनुसार जीवन बनाने में गीता की प्रेरणा अचूक और अनुपम मार्गदर्शक सिद्ध हो सकती है। प्रश्न दो, किस प्रकार की सोच से आपके जीवन में उत्थान का मार्ग बनेगा? उत्तर, हमें अपने मन को दृढ़ रखते हुए अपने आप को जीवन की ऊंचाइयों को छूना है। इस प्रकार की सोच विकसित करनी होगी, तभी उत्थान का मार्ग बनेगा। प्रश्न तीन, किस स्वभाव के व्यक्ति अपना नुकसान करवाते हैं? उत्तर, क्रोधी, हठी, जिद्दी, अहंकारी, स्वार्थी, संकीर्ण स्वभाव के व्यक्ति अपना नुकसान करवाते हैं। प्रश्न चार, पढ़ाई के समय इंद्रिय संयम का क्या महत्व होता है? उत्तर, इंद्रियों पर संयम रखने से पढ़ाई के समय हमें सभी कुछ अच्छे से समझ आ जाता है। प्रश्न पाँच, आपके विचार से सकारात्मक सोच के क्या लाभ हैं? उत्तर, सकारात्मक सोच से व्यक्ति कभी भी अपने जीवन में असफल नहीं होता है, सदैव सफल होता है।
तो यहाँ पर हमारा पाठ दस का अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ ग्यारह, परिश्रम ही सच्चा धन है, पाठ पढ़ेंगे और उसका प्रश्न अभ्यास करेंगे। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.